Welcome to SK Study Point Siliguri. आप देख रहे हैं CLASS 10 का प्रमेय को। जी हाँ, यह प्रमेय नंबर 12 है और एक्सरसाइज 22 से लिया गया है। यह अंतिम प्रमेय है CLASS 10 से। पीथागोरस के प्रमेय का विपरीत प्रमेय है। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि पीथागोरस प्रमेय के विपरीत प्रमेय को लिखिए और साबित कीजिए। तो पीथागोरस का प्रमेय क्या है, देखिए क्वेश्चन ऐसा भी रह सकता है कि प्रमाणित करो, ठीक है, किसी त्रिभुज में एक भुजा पर बने वर्ग का क्षेत्रफल अन्य दो भुजाओं पर बने वर्ग के क्षेत्रफल के योग के समान हो तो प्रथम भुजा के सामने का कोण समकोण के क्षेत्रफल के समान होगा। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन भी रह सकता है, या फिर डायरेक्टली बोल दिया जाएगा पीथागोरस प्रमेय को लिखिए और उसके बाद में साबित कीजिए। 5 नंबर का क्वेश्चन आता है माध्यमिक में, या फिर आपके समेटिव में भी आ सकता है, या फिर, अ, जो भी एग्जाम इंटर टेस्ट होता है, सेंटअप होता है, उसमें भी आ सकता है। इसलिए आप इसको सही से प्रैक्टिस कीजिएगा, लिख लिख कर प्रैक्टिस कीजिएगा, बारंबार कीजिएगा, तब जाके आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। तो चलिए, जब भी प्रमेय हम लोग लिखते हैं तो याद है आपको, इतने सारे प्रमेय कर चुके हैं, तो गिवन लिखते हैं, टू प्रूव लिखते हैं, कंस्ट्रक्शन लिखते हैं, फिर प्रूफ लिखते हैं। दिया गया है हिंदी में लिखते हैं, या प्रमाणित करना है लिख, लिखते हैं, फिर रचना लिखते हैं, फिर प्रमाण लिखते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन में हम लोग के पास जो दिया गया है उसको लिखते हैं। गिवन पी क्यू आर की त्रिभुज पी क्यू आर की पी आर भुजा, ये देखिए पी आर भुजा खींचे गए वर्ग का क्षेत्रफल क्यू आर, ठीक है, पी आर हो गया, क्यू आर और पी क्यू भुजाओं पर खींचे गए वर्ग के क्षेत्रफल के योगफल के समान होता है। कहने का मतलब क्या है, पी आर स्क्वायर बराबर Q R square plus P Q square, यह दिया गया है क्वेश्चन में। तो आपको साबित करना है कि ये वाला जो कोण है, ये वाला कोण क्या होगा, 90 डिग्री होगा। ठीक है, यही साबित करना है आपको। आप देखिए, आप, आप क्वेश्चन को देखकर समझ गए होंगे। अब आप देखिए ध्यान से क्या है इसमें, टू प्रूफ लिखिएगा, एंगल पी क्यू आर क्या है, समकोण है, साबित करना है, आपने लिख दिया। रचना क्या कर रहे हैं देखिए ध्यान से, रचना क्यू आर ऊपर में देखिए क्यू आर, ठीक है, क्यू आर के बराबर एम एन को खींचा, ठीक है, एम बिंदु पर क्यू पी के सम बराबर एल एम खींचा या काट लिया या लंब खींचा, पहले लंब खींचा और लंब खींचने के बाद में एल एम काट लिया पी क्यू के बराबर, मतलब एल एम लंब है किस पर, एम एन पे, और पी क्यू के बराबर है, एम एन क्यू आर के बराबर है, ठीक है। तो इसी को हम लोग ऐसे लिखेंगे, ध्यान से देखिए यहाँ पर क्यू आर के समान एम एन रेखाखंड खींचा गया, एम एन भुजा के एम बिंदु पर लंब खींचकर, लंब खींच को किसको खींचे, एल एम को खींचे, उसमें क्यू पी के बराबर एम एल काट लिया गया, एल और एन को मिलाया गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, अर्थात क्या हो गया, क्यू आर बराबर एम एन और क्यू आर बराबर एम एल और angle L M N 90 degree, मतलब एक समकोण के बराबर हो गया, ठीक है। इतना आपको कर लेना है। उसके बाद में आपको प्रमाण में आना है। तो आपने क्या क्या किया ध्यान से समझिए, जो क्वेश्चन दिया गया है उसको पहले आपने लिख लिया गिवन दैट बोलकर, या यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपने लिख लिया। उसके बाद में प्रमाणित करना है तो क्या प्रमाणित करना है उसको लिख लिया। उसके बाद में आपने रचना लिख लिया, ठीक है, इतने सारे चीज़ आपने कर लिया। उसके बाद अब प्रमाण में आते हैं। देखिए आप देख चुके हैं इस डायग्राम को पहले रचना के समय में पी क्यू आर के बराबर ही एल एम एन को बनाया गया था, क्यू आर के बराबर एम एन को खींचा गया, एम बिंदु पर लंब खींचा गया और उस लंब में से पी क्यू के बराबर एम एल को काट लिया गया, मतलब पी क्यू और एल एम बराबर है रचना के अनुसार, ठीक है। उसी तरह से एम एन और क्यू आर भी बराबर है, ठीक है। अब इस कारण से क्यू आर के जगह में एम एन लिखेंगे, ठीक है, और पी क्यू के जगह में एम एल लिखेंगे। लिख लेने के बाद में आप देखिए यह समकोण त्रिभुज है, इसके कारण से कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर होगा ना, इसलिए एल एन स्क्वायर यहाँ पे हो गया। अब जब ये हो गया तो स्क्वायर स्क्वायर हट गया तो P R equal to L N, इसका मतलब हो गया डायग्राम में देखिए पी आर और एल एन क्या हो गया, बराबर हो गए, ठीक है। अब इस त्रिभुज और इस त्रिभुज की बात करेंगे, इसमें देखिए यह भुजा बराबर यह भुजा, यह भुजा बराबर यह भुजा, ठीक है, इतने चीज़ तो पता चल गया ना आपको। एल एन और पी आर भी बराबर हमने साबित कर दिया, तो तीन भुजाएं बराबर हो गई। तो सर्वांग क्षमता का नियम में से एक नियम यह भी होता है कि तीनों भुजाएं बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। तो देखिए यही चीज़ अब हम लोग करने जा रहे हैं, त्रिभुज पी क्यू आर और त्रिभुज एल एम एन में पी आर बराबर एल एन, क्यू आर बराबर एम एन, पी क्यू बराबर एल एन, एल एम, ठीक है। तो ये दोनों तो रचना से हो गया और ये वाला हम लोग साबित किए हैं ऊपर में, तो इसलिए दोनों त्रिभुज क्या हो गया, सर्वांगसम हो गया। जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गया तो हम लोग क्या बोलेंगे, एंगल पी क्यू आर बराबर एंगल एल एम एन, ये देखिए त्रिभुज ये वाला, ये वाला एंगल पी क्यू आर बराबर एल एम एन, किंतु आप जान रहे हैं एल एम एन रचना के अनुसार 90 डिग्री है, है ना, तो लेकिन एल एम एन बराबर 90 डिग्री है, मतलब एक समकोण है, इसलिए पी क्यू आर भी एक समकोण होगा, जो हम लोग साबित किए करना था। तो इस तरह से हम लोग इस प्रमेय को सिद्ध करते हैं, पिथागोरस प्रमेय का विपरीत प्रमेय को। बहुत ही साधारण, बहुत ही इजी प्रमेय है, इसलिए इसको सही से आप प्रैक्टिस कीजिए, आप अच्छा से प्रैक्टिस कीजिएगा तो याद हो जाएगा। Thank you very much for watching.